हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं बीके सिंह। आज हम लोग बात करेंगे olympic खेल से रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण प्रश्न पर। वैसे प्रश्न जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे जाने की संभावना हो सकती है, वैसे सभी प्रश्नों पर विस्तार पूर्वक हम लोग चर्चा करेंगे। यह olympic खेल का आयोजन 23 जुलाई से लेकर के 8 अगस्त तक चला। पदक तालिका में तीन देश शीर्ष क्रम में, अमेरिका प्रथम स्थान पर, चीन दूसरे स्थान पर एवं तीसरे स्थान पर जापान रहा। भारत अब तक के olympic प्रदर्शन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए कुल सात मेडल एक स्वर्ण के साथ जीतकर अब तक के इतिहास में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है। आइए क्रम से हम लोग देखते हैं एक एक पॉइंट में। पदक तालिका, संयुक्त राज्य अमेरिका 113 पदक प्राप्त कर पहले स्थान पर है, जिसमें उनचालीस स्वर्ण, इकतालीस रजत, तैंतीस कांस्य पदक के साथ पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा। अट्ठासी पदक के साथ चीन दूसरे स्थान पर, जिसमें अड़तीस स्वर्ण, बत्तीस रजत और 18 कांस्य पदक शामिल है और अंठावन पदक के साथ जापान तीसरे स्थान पर रहा, जिसमें 27 स्वर्ण, 14 रजत और 17 कांस्य पदक शामिल है। पदक तालिका में पैंसठ पदक के साथ ग्रेट ब्रिटेन चौथे स्थान पर और इकहत्तर पदक के साथ रूस olympic समिति पांचवें स्थान पर रहा। बत्तीसवें olympic में भारतीय दल ने कुल सात पदक जीते, जिसमें एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य पदक शामिल है। पदक तालिका में भारत का स्थान अड़तालीसवां रहा। यह olympic के इतिहास में भारत का अब तक सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था। टोक्यो से पहले भारत का सबसे सफल olympic 2012 में लंदन olympic रहा था। इसमें भारत ने दो रजत, चार कांस्य समेत कुल छह पदक अपने नाम किए थे। इतने में olympic से रिलेटेड आपको तीन चार बातें ज़्यादा ध्यान से याद रखने हैं। पहला स्थान अमेरिका का, दूसरा स्थान अठासी पदक के साथ चीन का और तीसरा स्थान अंठावन पदक के साथ जापान का रहा। भारत के स्थान को आप याद रखेंगे कि अड़तालीसवां है और भारत ने कुल मिलाकर सात पदक जीते हैं। सात पदक जीते हैं, जिसमें एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य पदक शामिल है। इतने प्रश्न आपके बन सकते हैं, इतने प्रश्न यहाँ से आप याद रखेंगे। आइए फिर आगे बढ़ते हैं।
बत्तीसवें olympic खेल में भारतीय पदक विजेता, इनके बारे में जानते हैं। सबसे प्रथम स्थान पर है Neeraj Chopra, gold medallist. Neeraj Chopra ने olympic के एथलीट में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीता। भारतीय भाला फेंक खिलाड़ी Neeraj Chopra ने इतिहास रचा। नीरज ने ऐतिहासिक प्रदर्शन करते हुए tokyo olympic में भारत को पहला स्वर्ण पदक दिलाया। नीरज ने भाला फेंक स्पर्धा में सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर दूर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक हासिल किया। छियासी दशमलव छः सात मीटर थ्रो के साथ चेक के जुकाब वेदलेच दूसरे स्थान पर और पचासी दशमलव चार चार मीटर के थ्रो के साथ चेक के वितेस्लाव वेसेली तीसरे नंबर पर रहे। यह किसी olympic के लिए एथलीट में भारत का पहला स्वर्ण पदक और olympic का व्यक्तिगत स्पर्धा में भारत का यह दूसरा पदक है। तो यहाँ से आपको अब याद क्या रखने हैं, नीरज ने भाला फेंक स्पर्धा में सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर दूर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक हासिल किया है। कितनी दूरी फेंका है, एक यह याद रखना है। दूसरा आपको याद रखना है कि यह किसी olympic के एथलीट में भारत, भारत का पहला स्वर्ण पदक है। olympic का व्यक्तिगत स्पर्धा में भारत का यह दूसरा स्वर्ण पदक है। तो इतने से बात आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। व्यक्तिगत स्पर्धा में पहला स्वर्ण पदक बीजिंग olympic 2008 में दिग्गज शूटर अभिनव बिंद्रा ने जीता था। अब हमारे दूसरे खिलाड़ी हैं बजरंग पुनिया। बजरंग पुनिया ने कुश्ती में कांस्य पदक जीता है। भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया ने कांस्य पदक जीता। उन्होंने यह पदक यह पदक कुश्ती स्पर्धा के पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में कजाकिस्तान के पहलवान नियाज वेकोव दौलत को आठ जीरो से हराकर जीता है। के डी जादव, सुशील कुमार, योगेश्वर दत्त, साक्षी मलिक, रवि कुमार दहिया के बाद पुनिया olympic में पदक जीतने वाले छठे भारतीय पहलवान बने, जबकि नीरज पहले व्यक्ति हैं जो एथलीट में व्यक्तिगत स्पर्धा में उन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। तीसरे नंबर पर हैं रवि दहिया। इन्होंने कुश्ती स्पर्धा में रजत पदक जीता है। रवि कुमार दहिया ने कुश्ती स्पर्धा में संतावन किलोवर किलोग्राम भार वर्ग में रजत पदक जीता है। वे फाइनल में रूसी पहलवान जौर उगेव से सात चार से हार गए, जिस कारण उन्हें रजत पदक दिया गया। इससे पहले फाइनल में पहुंचने के लिए रवि दहिया ने कजाकिस्तान के नूर सुल्तान नयायेव सनायेव को पराजित किया था। रवि कुमार दाहिया ने 2020 tokyo olympic में रजत पदक और 2019 विश्व कप कुश्ती चैंपियन में सत्तावन किलो वर्ग में कांस्य पदक जीता था। वे एशियाई चैंपियनशिप में दो बार स्वर्ण पदक जीत चुके हैं। चौथे भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने 5 अगस्त को जर्मनी को 5-3 से हराकर कांस्य पदक अपने नाम कर लिया। भारतीय टीम सेमीफाइनल मैच में बेल्जियम से पराजित होने के बाद कांस्य पदक के लिए जर्मनी को पराजित किया। भारत की ओर से सिमरनजीत सिंह ने दो, जबकि हन हरमनप्रीत सिंह, हार्दिक सिंह और रुपिंदर पाल सिंह ने एक एक गोल किए। भारत ने 41 साल बाद हॉकी में कोई पदक जीता है। olympic के इतिहास में हॉकी में भारत का यह बारहवां olympic मेडल है। भारत इससे पहले हॉकी में आठ स्वर्ण, एक रजत और दो कांस्य olympic पदक जीत चुका है। भारत ने आखिरी बार हॉकी में olympic पदक 1980 में जीता था। तो एक लंबे अरसे के बाद भारत ने olympic हॉकी में पदक अपने नाम किया है। पांचवें खिलाड़ी हमारे हैं लवलीना बोरगोहेन। लवलीना बोरगोहेन ने बॉक्सिंग में कांस्य पदक जीता है। भारतीय महिला बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन ने 4 अगस्त को कांस्य पदक जीता। उन्होंने यह पदक बॉक्सिंग में उनहत्तर किलोग्राम वर्ग में जीता है। सेमीफाइनल बाउट में लवलीना को मौजूदा विश्व चैंपियन तुर्की की तुर्की की बुसेनाज सुरमेनेली ने पराजित किया। लवलीना विश्व चैं लवलीना विश्व चैंपियनशिप की दो बार की कांस्य पदक विजेता है। वह olympic में बॉक्सिंग में पदक जीतने वाली भारत की तीसरी मुक्केबाज है। इससे पहले भारत की ओर से विजेंदर सिंह और एमसी मैरी कॉम ने olympic पद में कांस्य पदक जीता था। छठे नंबर पर हैं पीवी सिंधु। पीवी सिंधु ने बैडमिंटन में कांस्य पदक जीत लिया है। भारत की बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु ने कांस्य पदक जीतकर इतिहास रचा। सिंधु olympic में दो व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन चुकी हैं। इससे पहले उन्होंने 2016 olympic में रजत पदक जीता था। सिंधु सेमीफाइनल मुकाबले में चीनी ताइपेई की ताई जू इंग से हार गई थी। बाद में कांस्य पदक के मुकाबले में उन्हें चीन की हे विंग जाओ को इक्कीस तीन, इक्कीस पंद्रह से पराजित कर कांस्य पदक अपने नाम कर लिया। और हमारे सातवें खिलाड़ी है भारत के लिए पहला पदक मीराबाई चानू ने जीता। tokyo olympic खेलों में भारत के लिए पहला पदक मीराबाई चानू ने जीता। उन्होंने यह पदक वेट लिफ्टिंग के उनचास किलोग्राम वर्ग में कुल 202 किलोग्राम भार उठाकर जीता। इस स्पर्धा का स्वर्ण पदक चीन की झिहुई हाउ ने और इंडोनेशिया की कांतिका आयशाह ने कांस्य पदक जीता। मीराबाई चानू भारोत्तोलन में कर्णम मल्लेश्वरी के बाद olympic पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय बनी है। अब तक हम लोगों ने जो भी पढ़ा, जो सुना, उसमें से मैक्सिमम बातें समझने के लिए थी, जानकारी के लिए थी, लेकिन यहाँ से अब जो हम पढ़ाई करने वाले हैं ये सिर्फ और सिर्फ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आइए देखते हैं बत्तीसवां ओलंपियाड खेल टोक्यो 2020। मुख्य बिंदु क्या है? बत्तीसवें olympic खेलों का आयोजन 2020 में किया जाना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इसे स्थगित कर दिया गया था। tokyo olympic के 46 खेल स्पर्धाएं आयोजित की गई थी। ये याद रखना था, कितने? 46 खेल स्पर्धाएं आयोजित की गई, जिसमें 207 देशों ने, कितने देशों ने? 207 देशों ने करीब 11,000 खिलाड़ी लिए। भारत के 127 खिलाड़ी, जिसमें 71 पुरुष और 56 महिलाओं ने हिस्सा लिया। tokyo olympic 2020 का आधिकारिक मोटो, ये याद रखिएगा, आदर्श वाक्य। आधिकारिक मोटो का मतलब क्या हुआ? आदर्श वाक्य, united by emotion, united by emotion, ये आपको याद रखने हैं। tokyo olympic 2020 का आधिकारिक मोटो या आदर्श वाक्य यूनाइटेड बाय इमोशन था, जबकि olympic का शुभंकर मेरा तोयबा था। शुभंकर और आदर्श वाक्य ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दोनों क्वेश्चन आप अलग से स्पेशल बुक में, नोटबुक में, अलग से स्पेशल नोटबुक में लिखकर रखेंगे और कंठस्थ कर लेंगे। आदर्श वाक्य क्या है? यूनाइटेड बाय इमोशन, और शुभंकर है मेरा तोयबा। olympic खेल में इस बार बेसबॉल, सॉफ्टबॉल, कराटे, स्केटबोर्ड और सर्फिंग को भी शामिल किया गया था। पहली बार किसी देश के दो ध्वजवाहक अपने अपने देश के खिलाड़ियों का नेतृत्व किया। उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह और दिग्गज मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम थे, जबकि समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक बजरंग पुनिया थे।
पहली बार बिना दर्शकों के आयोजित किया गया क्योंकि जापान में कोरोना के कारण आपातकाल लगा दिया गया था। olympic के दौरान दिए जाने वाले पदक जापान के रिसाइकिल्ड इलेक्ट्रॉनिक उत्पादों से बने थे। ये आपको एक याद रखने की बात है। ध्वजवाहक आपको याद रहना चाहिए। भारतीय घुड़सवार फवाद मिर्जा ने olympic क्वालिफायर्स में शीर्ष पर रहते हुए olympic कोटा हासिल किया था। घुड़सवारी में 20 साल में पहली बार भारत को olympic कोटा हासिल हुआ था। इससे पहले सिर्फ इम्तियाज अनीस ने वर्ष 2000 में हुए सिडनी olympic और दिवंगत विंग कमांडर आईजे लांबा ने उन्नीस सौ छियानवे में अटलांटा olympic में भारत का घुड़सवारी में प्रतिनिधित्व किया था। tokyo olympic 2020 जापान में आयोजित होने वाला चौथा olympic था। tokyo olympic जो जापान में आयोजित हुआ वह जापान में आयोजित होने वाला चौथा olympic था। टोक्यो में पहला olympic खेल सन उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ था। इसी के साथ टोक्यो में दो बार olympic खेलों की मेजबानी करने वाला एकमात्र एशियाई शहर बन गया है। यानी टोक्यो शहर में दो बार हुआ और जापान में चार बार। जापान की तेरह वर्षीय स्केट बोर्डर्स मोमिजी निशिया ने टोक्यो 2020 olympic में स्वर्ण पदक जीता है। निशिया ने यह पदक स्केट बोर्ड स्पर्धा में जीता। वह olympic खेलों में अब तक की सबसे कम उम्र की स्वर्ण पदक विजेता बनी। तो आपको मोमिजी निशिया ये नाम याद रखना है। क्यों याद रखना है? क्योंकि निशिया ने यह पदक स्केट बोर्ड स्पर्धा में जीता। वह olympic खेलों में अब तक की सबसे कम उम्र की स्वर्ण पदक विजेता बन चुकी हैं। olympic के इतिहास में भारत के नाम अब तक कुल 35 पदक है। इसमें 10 स्वर्ण, 9 रजत और 16 कांस्य पदक शामिल है। सबसे ज़्यादा 8 स्वर्ण पदक भारतीय भारत को हॉकी टीम ने दिया है। देश के नाम व्यक्तिगत स्पर्धा में दो स्वर्ण पदक है, जो अभिनव बिंद्रा 2008 बीजिंग olympic के दौरान शूटिंग ने और tokyo olympic 2020 में niraj chopra ने भाला फेंक यानी जैवलिन थ्रो में जीता है। niraj chopra देश के लिए olympic में स्वर्ण पदक जीतने वाले व्यक्तिगत दूसरे नंबर के खिलाड़ी बन गए हैं। niraj chopra से पहले स्वर्ण 2008 में अभिनव बिंद्रा ने निशानेबाजी में बिलिम बिल बीजिंग olympic के दौरान स्वर्ण पदक जीता था। पुरुष के लिए भाला की लंबाई 2.5 मीटर एवं वजन 800 ग्राम होता है, जबकि महिलाओं के लिए भाला की लंबाई 2.20 से 2.30 मीटर की होती है और उसका वजन 600 ग्राम होता है। तो ये था आज के लिए ऑब्जेक्टिव सहित olympic से रिलेटेड विस्तार से आप लोगों के बीच चर्चा। आगे इसी प्रकार से अन्य चर्चाओं के साथ हम आपके साथ रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।